तिरहुत का जो पूरा इलाका है, पहले से एनडीए माइंडसेट का इलाका है, और जिस सीट पर मुझे लड़ने का मौका पार्टी ने, गठबंधन ने दिया है, उस सीट पर हमारी पार्टी का कब्जा पिछले लगभग 22 वर्षों से आदरणीय देवेश चंद्र ठाकुर जी की एक बड़ी लेगेसी रही है कि परीक्षा की तैयारी नहीं की जाती है, बल्कि परीक्षा के लिए हमेशा तैयार रहा जाता है। हम हर चुनौती, हर परीक्षा के लिए तैयार रहने वाले लोग हैं। निश्चित रूप से तिरहुत के जो मतदाता मालिक हैं, उनका भी आशीर्वाद हमें ही मिलेगा।
कुछ लोगों का ये भी कहना है कि अभिषेक झा को तो हम जानते भी नहीं हैं। कुछ लोगों ने ये भी सवाल रखा, उन पे क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, वो जो कुछ लोग आप बता रही हैं, वो राष्ट्रीय जनता दल के लोगों का सवाल आपने कहा है। ईमानदारी से आप एक बात बताइए, राष्ट्रीय जनता दल के जो उम्मीदवार हैं उनका पूरा नाम, पूरा बैकग्राउंड आपको कब मालूम चला? तो जब मुझे टिकट मिला तो लोग कहते थे, अच्छा अच्छा वही अभिषेक झा जो जदयू के प्रवक्ता के रूप में टीवी पर आते हैं, सलीके से अपनी पार्टी की बात रखते हैं। तो यही तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया कि किसको लोग जानते हैं और किसको लोग नहीं जानते हैं।
तो आप तो आप उनको चैलेंज नहीं मानते?
मैं चुनौती देता हूं, कोई चैलेंज नहीं है। हमें तो लगता है कि राष्ट्रीय जनता दल ने हमारी राह को और आसान ही किया है। अब पढ़े लिखे लोग अनपढ़ लोगों के प्रतिनिधि को चुनेंगे। स्नातक क्या खोजेगा? ऐसे नेता जो स्नातक हों, ऐसे नेता जिनकी पॉलिसी कुछ हो ही ना, उनको स्नातक भाई बहन कभी नहीं चुनेंगे।
नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। बिहार में तिरहुत स्नातक एमएलसी उपचुनाव होने वाला है, जिसको लेके लगातार जो बाजार है वो गर्म हो रहा है। आपको बता दें, आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए अभिषेक झा जी हैं, उम्मीदवार हैं, सीधे जुड़ते हैं। सबसे पहले तो बात करने के लिए बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत आभार आपका, शुक्रिया।
आ, कैसा चल रहा है, पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं, कैसी तैयारी है, कैसा रिस्पॉन्स है?
बहुत ज़बरदस्त है। आप सभी जानते हैं कि तिरहुत का जो पूरा इलाका है, पहले से एनडीए माइंडसेट का इलाका है, और जिस सीट पर मुझे लड़ने का मौका पार्टी ने, गठबंधन ने दिया है, उस सीट पर हमारी पार्टी का कब्जा पिछले लगभग 22 वर्षों से आदरणीय देवेश चंद्र ठाकुर जी की एक बड़ी लेगेसी रही है, और इस बार वो सीतामढ़ी के सांसद चुने गए हैं, लोगों के आशीर्वाद से सीट खाली हुई, उपचुनाव होने हैं, और पार्टी ने मुझ जैसे सामान्य कार्यकर्ता को इस पर लड़ने का मौका दिया। मैंने हमेशा आभार प्रकट किया है अपने नेतृत्व के प्रति, आदरणीय नीतीश कुमार जी, गठबंधन के सभी वरिष्ठ नेता, आदरणीय देवेश चंद्र ठाकुर जी के प्रति, कि मुझे इस लायक समझा कि आ, ये चुनाव लड़ने का मौका दिया, और सब कुछ बहुत बेहतर है। हमारे लिए बहुत उत्साहवर्धक खबर है कि अभी जो वोटर्स बनाने की पूरी प्रक्रिया चल रही थी, उस प्रक्रिया में एनडीए माइंडसेट के और हमारी गठबंधन, हमारी पार्टी, हमारे नेता की विचारधारा से इत्तेफाक रखने वाले बहु लोग, बहुत से लोगों ने आवेदन किए हैं। वोटर्स की तादाद बड़ी अच्छी है इस बार, एक मजबूत लोकतंत्र के लिए अच्छी बात है और निश्चित रूप से इसका फ़ायदा हमें चुनाव में दिखेगा। ये सीट भी फिर से एनडीए की झोली में आएगी।
आपने खुद बताया कि 22 साल से कब्जा था, कितना बड़ा चैलेंज है आपको जीतना इस सीट पर, क्योंकि एक तरीके से जो बोल सकते परंपरागत जीत हासिल हो चुकी है, कितना चैलेंज देख रहे हैं आप इसको?
देखिए, हम लोग हर चुनाव को चुनौती के रूप में लेते हैं।
जी।
मतदाताओं की एक अपेक्षा होती है, एक उम्मीद होती है, उस पर खरा उतरना होता है।
जी।
और हमारी पार्टी को तो आदत है जीतने की।
हम्म।
आपने देखा है इतने वर्षों से हमारी पार्टी को सत्ता का भागीदार प्रदेश की जनता ने बनाया है। मुख्यमंत्री जी के चेहरे पर भरोसा किया है, उनके जो उम्मीदवार होते हैं उन पर भरोसा जनता को रहता है। हमारे पूरे गठबंधन, देश में नेतृत्व नरेंद्र मोदी जी का है, बिहार में नीतीश कुमार जी का है, तो जनता का तो आशीर्वाद मिलता ही है। और हम तो उस पद्धति में विश्वास रखते हैं कि परीक्षा की तैयारी नहीं की जाती है, बल्कि परीक्षा के लिए हमेशा तैयार रहा जाता है। हम हर चुनौती, हर परीक्षा के लिए तैयार रहने वाले लोग हैं। निश्चित रूप से तिरहुत के जो मतदाता मालिक हैं उनका भी आशीर्वाद हमें ही मिलेगा।
अगर हम देवेश चंद्र ठाकुर की बात करें तो आज़ाद शत्रु कहा जाता है उस इलाके का उनको, लेकिन कंट्रोवर्सी भी बहुत सारी होती है। रिसेंट की कंट्रोवर्सी की बात करें तो यादव और मुस्लिमों पे जिस तरीके से उन्होंने टिप्पणी की, क्या इसका असर क्षेत्र में दिख रहा है?
कोई असर नहीं है। लोग मनोभाव को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। आपने कभी ना कभी जो सांसद महोदय हैं आदरणीय देवेश चंद्र ठाकुर जी, उनके आवास को विजिट किया होगा, चुनाव के दरमियान भी विजिट किया होगा। और वो तू ही राम है, तू रहीम है, तू करीम कृष्ण खुदा भी है, इस पद्धति में विश्वास रखते हैं। हम सर्वधर्म संभाव वाले लोग हैं। नीतीश कुमार जी ने हमेशा कहा है कि वोटरों की चिंता करो, वोटों की चिंता नहीं करो। तो जो लोग इसको कंट्रोवर्सी का रूप दे रहे हैं, देने दीजिए। मतदाताओं का आशीर्वाद हमारे साथ है और आपको इसके बहुआयामी परिणाम भी दिखेंगे।
आ, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि अभिषेक झा को तो हम जानते भी नहीं हैं। कुछ लोगों ने ये भी सवाल रखा, उन पे क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, वो जो कुछ लोग आप बता रही हैं वो राष्ट्रीय जनता दल के लोगों का सवाल आपने कहा है। ईमानदारी से आप एक बात बताइए, राष्ट्रीय जनता दल के जो उम्मीदवार हैं उनका पूरा नाम, पूरा बैकग्राउंड आपको कब मालूम चला? कब मालूम चला? मैं आपसे सवाल पूछता हूं, राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार के विषय में आपको कब मालूम चला, बताइए जरा।
जब उन्होंने नाम की घोषणा की।
उससे पहले आप जानती थी क्या? कोई जानता था क्या? और आप लोगों की वजह से संगठन ने जो ताकत मुझे दी है, जो मौका दिया है प्रवक्ता के रूप में इतने वर्षों तक देश और प्रदेश के विभिन्न चैनल्स पर पार्टी का पक्ष, गठबंधन का पक्ष रखने का मौका दिया है, तो जब मुझे टिकट मिला तो लोग कहते थे अच्छा अच्छा वही अभिषेक झा जो जदयू के प्रवक्ता के रूप में टीवी पर आते हैं, सलीके से अपनी पार्टी की बात रखते हैं। तो यही तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया कि किसको लोग जानते हैं और किसको लोग नहीं जानते हैं।
तो आप तो आप उनको चैलेंज नहीं मानते?
मैं चुनौती देता हूं, कोई चैलेंज नहीं है। हमें तो लगता है कि राष्ट्रीय जनता दल ने हमारी राह को और आसान ही किया है। अरे भाई, आप प्रदेश के किसी भी प्रखंड में चलें, मैं मैंने वहाँ कितना समय बिताया है नहीं बिताया है अलग की बात है, लेकिन जानने वाले लोग, राजनीति को समझने वाले लोग, शुभचिंतक, मतदाता, जनता मालिक मिलते रहते हैं, रूबरू होते रहते हैं। इसलिए पहचान का संकट जिनको है वो अपनी चिंता करें।
जी। आ, इस जो ये सीट है और ये जो चल आ, बता अगर हम बात करें तो इसमें जो वोटर्स होते हैं उनको ग्रेजुएट होना काफ़ी ज़रूरी है, तो ये चैलेंज रहा है वो फॉर्म भरवाने का और वोटर्स को वोट देने के लिए आप लोग प्रोत्साहित कर रहे हैं, मैराथन भी शायद आप लोग करवा रहे हैं।
नहीं नहीं, हमने तो हमेशा प्रोत्साहित किया है लोगों को। आपने ठीक कहा कि इस चुनाव की एक खासियत होती है कि जो मतदाता होते हैं, जैसे 2024 में उपचुनाव होना है तो 2021 के नवंबर से पहले जो भी स्नातक होंगे वही आवेदन कर सकते हैं। और यह खूबसूरती है इस चुनाव की, उच्च सदन की इस सीट की खूबसूरती है कि पढ़े लिखे जो युवा होते हैं, जो नौजवान होते हैं, वो अपना प्रतिनिधि चुनते हैं। अब पढ़े लिखे लोग अनपढ़ लोगों के प्रतिनिधि को चुनेंगे? स्नातक क्या खोजेगा? ऐसे नेता जो स्नातक हों, ऐसे नेता जिनकी पॉलिसी कुछ हो ही ना, उनको स्नातक भाई बहन कभी नहीं चुनेंगे।
मैराथन भी करवाने वाले हैं एक सप्ते में, उसमें कौन-कौन से?
नहीं, हम लोग जी, आप, आपने ठीक कहा, अभी लगातार वोटर्स बनने की जो प्रक्रिया है वो चल रही थी और अब हर ब्लॉक में एनडीए का साझा कार्यक्रम होना है कई स्थानों पर, इसमें एनडीए के वरिष्ठतम नेता शामिल होंगे और लगातार ये कार्यक्रम चलता रहेगा। कहीं दिखाई पड़ रहे हैं क्या कोई और उम्मीदवार? नहीं ना, तो आप खुद ही बता दीजिए, आप लोग तो भाई मीडिया कवरेज करते रहते हैं सभी चीज़ों की। तो मैराथन बैठकें होंगी, मतदाता मिलन समारोह है, हर ब्लॉक में है, जिला स्तर पर है, लोगों में खासा उत्साह है। हम भी लोगों को प्रेरित कर रहे हैं कि अधिक से अधिक संख्या में लोग अपना नाम जुड़वाएं, मतदान करें। एक स्वस्थ और मजबूत लोकतंत्र के लिए यह बेहद ज़रूरी है।
तो देखिए, सीधे तौर पे आपसे खास बातचीत हमसे जो कर रहे थे वो abhishekjha जी हैं, जेडीयू से इनको उम्मीदवार बनाया गया है। अब देखना होगा क्या जो 22 साल से कब्जा किया हुआ था, क्या ये कब्जा बरकरार रहेगा और गोपी किशन क्या इनके टक्कर में रहते हैं या नहीं। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।